मॉर्निंग स्टूडेंट्स इससे पहले की क्लास में हमने यूनिट सेकंड जेनेटिक इंजीनियरिंग के बारे में बात की थी, जिसमें हमने जेनेटिक इंजीनियरिंग के जनरल इंट्रोडक्शन, उसके बाद हमने जेनेटिक इंजीनियरिंग से रिलेटेड टेक्निक के बारे में बात की थी, जिनमें एगरोस जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस, उसके बाद हमने ब्लॉटिंग, उसके बाद पीसीआर यानी पॉलीमरेज चैन रिएक्शन, उसके बाद हमने डीएनए फिंगरप्रिंटिंग, उसके बाद हमने आरएफएलपी यानी रेस्ट्रिक्शन फ्रैगमेंट लेंथ पॉलीमॉर्फिज्म के बारे में बात की थी। उसके अलावा हमने उसमें एप्लीकेशंस, जेनेटिक इंजीनियरिंग की एप्लीकेशंस क्या क्या है, तो एग्रीकल्चर में क्या एप्लीकेशन है, फार्मेसी में क्या एप्लीकेशंस है, उसके अलावा हमने पढ़ा था हॉर्टिकल्चर में क्या एप्लीकेशंस है, उन सब के बारे में डिस्कस किया था। और लास्ट में उस यूनिट में हमने बायोटेक्नोलॉजी की एप्लीकेशन डिस्कस की थी। आज हम unit first plant tissue culture शुरू करने जा रहे हैं। Plant tissue culture या पादप ऊतक संवर्धन। Plant tissue culture या पादप ऊतक संवर्धन शुरू करने से पहले हम ये जान लेते हैं कि टिश्यू क्या होता है, टिश्यू या ऊतक क्या होता है। तो टिश्यू या ऊतक की अगर परिभाषा या डेफिनेशन की हम बात करें तो टिश्यू ग्रुप ऑफ सेल्स है। टिश्यू क्या है? ग्रुप ऑफ सेल्स यानी कोशिकाओं का समूह ऊतक कहलाता है। हमारे शरीर की सबसे छोटी या स्मॉलेस्ट यूनिट सेल यानी कोशिका होती है। कोशिकाओं का समूह मिलकर क्या बनाता है? ऊतक या टिश्यू बनाता है। टिश्यू मिलकर टिश्यू सिस्टम, टिश्यू सिस्टम मिलकर ऑर्गन, ऑर्गन्स मिलकर ऑर्गन सिस्टम और ऑर्गन सिस्टम मिलकर क्या बनाती है? हमारी प्लांट बॉडी हो चाहे एनिमल बॉडी हो, एनिमल बॉडी या प्लांट बॉडी का फॉर्मेशन करती है। तो टिश्यू है क्या? टिश्यू ग्रुप ऑफ सेल्स है, कोशिकाओं का समूह ऊतक या टिश्यू कहलाता है। अगर टिश्यू कल्चर की हम बात करें कि टिश्यू कल्चर या ऊतक संवर्धन क्या है, तो टिश्यू कल्चर या ऊतक संवर्धन की अगर हम बात करें तो plant tissue culture is a collection of techniques used to maintain और ग्रो प्लांट सेल्स, टिश्यूज और ऑर्गन्स अंडर स्टेराइल कंडीशंस और on a nutrient culture medium to known composition. मतलब कि टिश्यू कल्चर है क्या? टिश्यू कल्चर जो है प्लांट सेल्स हो या प्लांट टिश्यू हो या कोई प्लांट ऑर्गन्स हो, उसको स्टेराइल कंडीशन में, स्टेराइल कंडीशन में क्या करना है हमें, कल्चर करना है और ऐसे मीडियम में कल्चर करना है जिसके बारे में हम जानते हो, मतलब नॉन कल्चर मीडियम होना चाहिए। तो plant tissue culture क्या है? एक टेक्निक्स का कलेक्शन है जिसमें कि plant cells, plant tissue, organ, इन सब का कल्चर किया जाता है स्टेराइल कंडीशंस में, यानी निर्जर्मीकृत अवस्था में या निर्जर्मीकृत कंडीशन में, वो भी न्यूट्रिएंट मीडियम में। और न्यूट्रिएंट मीडियम भी कैसा होना चाहिए? जो हमें पहले से ही नॉन हो कि इस मीडियम में या इस माध्यम में कौन-कौन से न्यूट्रिएंट्स है, कौन-कौन से पोषक तत्व है। तो पहले से ज्ञात पोषक माध्यम में पादप की कोशिका, ऊतक या अंगों का संवर्धन करना निर्जर्मीकृत अवस्था में, अंडर स्टेराइल कंडीशंस में, ये कहलाता है टिश्यू कल्चर या ऊतक संवर्धन। Different techniques in plant tissue culture may offer certain advantages over traditional method of propagation. मतलब कि plant tissue culture की जो बहुत डिफरेंट डिफरेंट टेक्निक्स हैं, ये क्या करती है? सर्टेन एडवांटेजेस यानी अचानक लाभ दे देती है जो कि हमारे ट्रेडिशनल मेथड्स भी नहीं दे पाते हैं। मतलब इनसे ऐसे प्रोडक्ट्स बन जाते हैं जो ट्रेडिशनल मेथड्स से बनाना संभव नहीं है। कौन-कौन सी टेक्निक्स इंक्लूड है इसमें? First is the production of exact copies, the production of exact copies of plant that produce particularly good flower, fruit and और have other desirable traits. मतलब कि ऐसे प्लांट्स की कॉपीज बनाना जिनसे कि हमें पता हो कि गुड फ्लावर्स मतलब अच्छे फ्लावर बनेंगे, अच्छे फ्रूट्स हमें प्राप्त होंगे और जो भी हमें वांछित गुण चाहिए वो गुण प्राप्त हो जाएँगे। तो ऐसे प्लांट्स की कॉपी करना ये जो है plant tissue culture से ही संभव है। सेकंड है to quickly produce mature plants, मतलब हमें बहुत कम समय में बहुत ही जल्दी बहुत कम इकोनॉमिक्स यानी बहुत कम पैसा लगाने के बावजूद भी हमें बहुत कम समय में एक मैच्योर प्लांट हम प्राप्त कर सकते हैं जो कि नेचुरल कंडीशंस में संभव नहीं है। To quickly produce mature plants, तो इसमें भी क्या किया जाता है, plant tissue culture का यूज़ किया जाता है। किया क्या जाता है इसमें, किसी भी प्लांट का कोई भी टिश्यू लेकर उसे लेबोरेटरी में आ, जो है फेवरेबल कंडीशंस देकर उस प्लांट्स उस प्लांट को बहुत ही कम समय में मैच्योर किया जा सकता है।
थर्ड है the production of multiples of plant in the absence of seed और necessary pollinator to produce seed. मतलब कि बहुत सारे प्लांट्स का प्रोडक्शन किया जा सकता है बिना बीज के ही, सीड की एब्सेंस में ही, और आवश्यक पॉलिनेटर्स यानी परागकण के जो माध्यम है, जो आवश्यक हो परागकण के लिए जो आवश्यक है, पॉलिनेशन के लिए जो आवश्यक चीज़ें हैं उनकी एब्सेंस में और बिना सीड के ही यानी बिना बीज के ही हम क्या कर सकते हैं, बहुत सारे प्लांट्स बना सकते हैं, बहुत सारे प्लांट्स का प्रोडक्शन कर सकते हैं कुछ ही मिनटों में या कुछ ही दिनों में, बहुत कम समय में। नेक्स्ट है the regeneration of whole plants from plant cell that have been genetically modified. मतलब हम क्या कर सकते हैं, प्लांट की एक सिंगल सेल से भी, प्लांट की एक सिंगल सेल से भी पूरा का पूरा कंप्लीट प्लांट बना सकते हैं। प्लांट की एक सिंगल सेल से भी पूरा का पूरा कंप्लीट प्लांट बनाया जा सकता है, वो भी plant tissue culture technique से। और वो प्लांट जो बनेगा वो कैसा होगा, जेनेटिकली मॉडिफाइड यानी आनुवंशिक रूप से एडवांस होगा। जेनेटिकली क्या होगा, वो मॉडिफाइड होगा। The regeneration of whole plants from plant cell that have been genetically modified, मतलब कि प्लांट की एक सिंगल सेल से भी हम क्या कर सकते हैं, कंप्लीट प्लांट बना सकते हैं, वो भी जेनेटिकली मॉडिफाइड, यानी कि जो जीन हमें उस प्लांट में चाहिए उस जीन वाले प्लांट का हम क्या कर सकते हैं, मॉडिफिकेशन कर सकते हैं। उस प्लांट को हम बहुत कम समय में कंप्लीट प्लांट बना सकते हैं एक सिंगल सेल से। और इसके लिए हमें किसकी हेल्प चाहिए होगी, plant tissue culture की। The word plant tissue culture is discovered by Herbert Land, यानी plant tissue culture के बारे में जो बताने वाले वैज्ञानिक थे उनका नाम क्या था, हैबर्ट लैंड। यानी ये जो शब्द है पादप ऊतक संवर्धन, ये किसने दिया था, हैबर्ट लैंड ने दिया था। और कब दिया था, 1902 में या 1902 में, 1902 या नाइनटी, 1902 में। Important technologies used in plant tissue culture, मतलब plant tissue culture में कौन-कौन सी टर्मिनोलॉजी यूज्ड होती है उसके बारे में हम बात करते हैं कि महत्वपूर्ण कौन-कौन सी टर्मिनोलॉजी जो है वो plant tissue culture में यूज़ की जाती है। यानी पादप ऊतक संवर्धन में जो महत्वपूर्ण शब्दावली काम में ली जाती है उसके बारे में हम बात करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे कल्चर मीडियम। कल्चर मीडियम या संवर्धन माध्यम, कल्चर मीडियम या संवर्धन माध्यम मतलब एक ऐसा माध्यम जिसमें टिश्यू को कल्चर किया जाए, जिसमें टिश्यू को संवर्धित किया जाए, उसे हम क्या कहते हैं, कल्चर मीडियम।
तो कल्चर मीडियम की अगर हम डेफिनेशन की बात करें तो ए ग्रोथ मीडियम और culture medium is a solid, liquid और semi solid design to support the growth of population of micro organisms और cells via the process of cells proliferation. मतलब कल्चर मीडियम क्या है? कल्चर मीडियम जो है ग्रोथ मीडियम है जो कि सॉलिड, लिक्विड या सेमी सॉलिड अवस्था में हो सकता है, जिसमें कि प्लांट की सेल्स को क्या किया जाता है, मल्टीप्लाई किया जाता है। माइक्रो ऑर्गेनिज्म यानी सूक्ष्म जो अंग होंगे उनका क्या किया जाता है, मल्टीप्लिकेशन किया जाता है। और सिंपल सिंगल सेल से भी एक पूरा प्लांट बनाया जाता है। तो ऐसा मीडियम जिसमें ये किया जाता है उसे हम क्या कहते हैं, कल्चर मीडियम। सेकंड है एक्स प्लांट। सेकंड क्या है, एक्स प्लांट या कृतोतक। एक्स प्लांट या कृतोतक। The part of plant which is used to culture, मतलब प्लांट का ऐसा भाग जिसको कल्चर करने के लिए यानी जिसको संवर्धित करने के लिए यूज़ किया जाता है। प्लांट का ऐसा भाग जिसका कल्चर किया जाता है या जिसका संवर्धन किया जाता है उसे हम क्या कहते हैं, एक्स प्लांट। जैसे कि अगर हम बात करें, जैसे ये पूरा पूरा प्लांट है, इस प्लांट की अगर मैं लीफ को कल्चर करूं, केवल लीफ को हटाकर लीफ का संवर्धन करूं, तो इसे मैं लीफ वाले भाग को क्या कहा जाएगा, एक्स प्लांट। तो लीफ वाला भाग क्या कहलाएगा, एक्स प्लांट। तो लीफ वाले भाग को हम क्या कहेंगे, एक्स प्लांट। तो एक्स प्लांट क्या है, the part of plant which is used to culture, मतलब प्लांट का ऐसा भाग जिसका कल्चर किया जाता है, जिसका संवर्धन किया जाता है, उसे हम क्या कहते हैं, एक्स प्लांट। एग्जाम्पल की अगर हम बात करें तो मेरिस्टेमेटिक टिश्यू यानी विभज्योतक, विभज्योतक जो या मेरिस्टेमेटिक टिश्यू जो होते हैं प्लांट में एपिकल पार्ट में, लैटरल और इंटरकैलरी भाग में पाए जाते हैं। इसके अलावा अगर हम बात करें रूट, स्टेम, लीफ या फ्लावर, कोई भी एक्सप्लांट हो सकता है। केवल लीफ का हम कल्चर कर सकते हैं, केवल फ्लावर का हम कल्चर कर सकते हैं, स्टेम का हम कर सकते हैं, रूट का कल्चर हम कर सकते हैं। तो प्लांट का कोई भी भाग जिसका हम कल्चर करते हैं उसे हम क्या कहते हैं, एक्सप्लांट या कृतोतक। थर्ड है कैलस। थर्ड है कैलस। तो कैलस क्या है? Callus is the group of newly cultured meristematic cell, यानी कैलस जो है नव नई बनी हुई, नई संवर्धित विभज्योतक की कोशिकाओं का समूह है। नव संवर्धित विभज्योतक की कोशिकाओं का समूह है, यानी ऐसी सेल्स या ऐसी कोशिकाओं का समूह जिनको अभी अभी संवर्धित किया, यानी अभी अभी कल्चर कल्चर मीडियम में रखकर उनका संवर्धन किया गया है या उन्हें बनाया गया है, तो उसे हम क्या कहते हैं? कैलस। तो callus is the group of newly cultured meristematic cells. Callus क्या है? न्यूली कल्चर्ड मेरिस्टेमेटिक सेल्स का ग्रुप है। नव संवर्धित विभज्योतक की कोशिकाओं का समूह क्या कहलाता है? कैलस कहलाता है। फोर्थ है प्रोटोप्लास्ट। फोर्थ है प्रोटोप्लास्ट। क्या है protoplast? Protoplast cell wall less plant cell is called protoplast. तो प्रोटोप्लास्ट कोशिका भित्ति रहित कोशिका, कोशिका भित्ति रहित कोशिका क्या कहलाती है? प्रोटोप्लास्ट कहलाती है। मतलब कोई भी सेल है, अगर उसके बाहर से कोशिका भित्ति को हम हटा दें तो बचा हुआ जो भाग होगा उसे हम क्या कहेंगे? प्रोटोप्लास्ट। उसे हम क्या कहेंगे? प्रोटोप्लास्ट। अगर हम बात करें एक्सेल, जैसे कि किशमिश, वो एक पूरी कोशिका के रूप में काम करती है। अगर किशमिश की बाह्य झिल्ली जो आउटर मेम्ब्रेन है, अगर उसको हम हटा दें तो अंदर जो भाग बचता है वो क्या कहलाता है? प्रोटोप्लास्ट। क्या कहलाता है? प्रोटोप्लास्ट। इसी तरीके से किसी भी प्लांट सेल या एनिमल सेल की हम क्या करें, अगर एनिमल सेल में तो सेल वॉल होती नहीं है, प्लांट सेल की अगर हम क्या करें सेल वॉल को हटा दें तो बचा हुआ भाग क्या कहलाएगा? प्रोटोप्लास्ट। एनिमल सेल में आ, सेल वॉल के स्थान पर सेल मेम्ब्रेन पाई जाती है, कोशिका झिल्ली पाई जाती है। फिफ्थ पॉइंट है स्टेरिलाइजेशन, निर्जर्मीकरण। स्टेरिलाइजेशन या निर्जर्मीकरण क्या होता है? स्टेरिलाइजेशन या निर्जर्मीकरण। Sterilization refers to any process that removes, kills और deactivates all forms of life such as fungi and bacteria. Sterilization क्या है? स्टेरिलाइजेशन एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें कि आप रिमूव किया जाता है, यानी हटाया जाता है या मारा जाता है या डीएक्टिवेट किया जाता है किसी भी प्रकार के जीवन को। जैसे कि अगर कोई मीडियम है, उसमें कोई फंगस है, कोई बैक्टीरिया है, कोई वायरस है, तो उसको मारना, उसको हटाना या उसको डीएक्टिवेट करना, करने का जो प्रोसेस होता है वो क्या कहलाता है? स्टेरिलाइजेशन या निर्जर्मीकरण। किसी भी आ, आ, किसी भी प्रोडक्ट से बैक्टीरिया, वायरस, फंगाई या अदर कोई भी आ, जो डेरिवेटिव है उनको हटाना यानी रिमूव करना, उनको मारना, किल करना और डीएक्टिवेट करना, उस लाइफ को डीएक्टिवेट करना क्या कहलाता है? जिस प्रोसेस के थ्रू हम करते हैं वो प्रोसेस स्टेरिलाइजेशन कहलाता है।
नेक्स्ट है इंक्यूबेशन। नेक्स्ट क्या है? इंक्यूबेशन। क्या है incubation? To transfer the surface sterilized explant into culture medium. To transfer the surface sterilized explant into culture medium, यानी जो हमने सतही निर्जमीकृत एक्सप्लांट तैयार किया है, जो हमने प्लांट से कोई पार्ट अलग किया, फिर उसको हमने स्टेरिलाइज किया, उस पर जो भी बैक्टीरिया, जो भी वायरस, जो भी फंगस थी उसको हटाया, उसके बाद हमने उसको क्या किया, कल्चर मीडियम में ट्रांसफ़र कर दिया। तो उसे कल्चर मीडियम में यानी संवर्धित माध्यम में ट्रांसफ़र करना क्या कहलाता है? इंक्यूबेशन। क्या कहलाता है? इंक्यूबेशन। नेक्स्ट है in vitro. In vitro to culture in test tube, flask, bottle is called in vitro. Test tube में, फ्लास्क में या बॉटल में किसी भी पदार्थ को या किसी भी एक्सप्लांट को कल्चर करना क्या कहलाता है? इन विट्रो या अपात्रीय संवर्धन। इन विट्रो कल्चर या अपात्रीय संवर्धन कहलाता है। नेक्स्ट है क्लोन। क्लोन या प्रतिलिपि। क्या होता है क्लोन या प्रतिलिपि? An exact copy of a plant that is produced from one of its cells by scientific method. मतलब क्या होता है कि प्लांट की जो है एग्जैक्ट कॉपी को प्रोड्यूस करना। कोई भी पदार्थ है, कोई भी प्लांट है, जैसे प्लांट की लीफ है, अगर हम लीफ यानी पत्ती की बात करें तो प्लांट की लीफ की एग्जैक्ट कॉपी प्रोड्यूस करना, उसकी एग्जैक्ट कॉपी बनाना साइंटिफिक मेथड का यूज़ करते हुए, तो जो एग्जैक्ट कॉपी बनती है, जो बनने वाली कॉपी है, वो क्या कहलाती है? क्लोन। वो क्या कहलाती है? क्लोन। तो क्लोन क्या है? किसी भी पदार्थ की या किसी भी मटेरियल की एग्जैक्ट कॉपी बनाना, वो भी साइंटिफिक मेथड को यूज़ करते हुए क्या कहलाता है? क्लोन। क्या कहलाता है? क्लोन। नेक्स्ट है सोमेटिक एम्ब्रियो। सोमेटिक एम्ब्रियो या कायिक भ्रूण। सोमेटिक एम्ब्रियो या कायिक भ्रूण, the embryo which is developed by vegetative cells. मतलब ऐसा एम्ब्रियो जिसका विकास कायिक कोशिकाओं से होता है, यानी जनन कोशिकाओं से या रिप्रोडक्टिव सेल्स से नहीं होगा। रिप्रोडक्टिव ऑर्गन की अगर हम प्लांट में बात करें तो एंड्रोशियम और गाइनोशियम, पुमंग और जायांग। पुमंग के अंदर क्या पाया जाता है? एंथर, और एंथर के अंदर क्या होते हैं? पॉलन्स यानी पराग कोश, और पराग कोश के अंदर क्या होंगे? पराग कण। अगर हम बात करें जैसे ये कोई भी प्लांट का एंड्रोशियम है, एंड्रोशियम का अग्रभाग पर या एपिकल पार्ट पर पाया जाता है एंथर, एंथर या परागकोश, और इस परागकोश के अंदर होते हैं परागकण या पॉलन। ये वाला भाग कहलाता है कनेक्टिव या योजी, ये वाला कहलाता है फिलामेंट या पू तंतु। तो एंथर वाले भाग में, एंथर वाले भाग में जो पॉलन प्रेजेंट होते हैं, इसी प्रकार अगर हम गाइनोशियम की बात करें, इसी प्रकार अगर हम गाइनोशियम की बात करें तो गाइनोशियम का ये भाग कहलाता है स्टिग्मा, वृतिकाग्र, स्टाइल, वृतिका और ओवरी। नीचे वाला भाग क्या कहलाता है? ओवरी या अंडाशय। तो ओवरी या अंडाशय में क्या होते हैं? बीजांड या ओव्यूल। तो मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन तो क्या हो गया? पॉलन। फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन क्या हो गया? ओवरी या सॉरी ओव्यूल, बीजांड या ओव्यूल। तो बिना रिप्रोडक्टिव ऑर्गन के किसी भी वेजिटेटिव पार्ट से, यानी पुमंग से, एंड्रोशियम से और गाइनोशियम के अलावा अन्य किसी भाग से, जैसे लीफ है, स्टेम है, रूट है, उससे एम्ब्रियो डेवलप करना, रूट, स्टेम, लीफ, जड़ तना पत्ती से एम्ब्रियो डेवलपमेंट डेवलपमेंट करना, मतलब फ्लावर का अगर हम यूज़ नहीं करें, उसके अलावा कोई भी वेजिटेटिव पार्ट, चाहे रूट हो, चाहे स्टेम हो, चाहे लीफ हो, उससे नया एम्ब्रियो यानी भ्रूण डेवलप करना क्या कहलाता है? सोमेटिक एम्ब्रियो। जो एम्ब्रियो डेवलप करते हैं उसे तो हम सोमेटिक एम्ब्रियो कहते हैं, और जिस प्रोसेस से ये एम्ब्रियो डेवलप किया जाता है उस प्रोसेस को सोमेटिक एम्ब्रियो जेनेसिस कहा जाता है। उस प्रोसेस को हम क्या कहते हैं? Somatic embryogenesis. Next हम बात करते हैं आर्टिफिशियल सीड की। नेक्स्ट हम बात करते हैं आर्टिफिशियल सीड की। क्या होता है आर्टिफिशियल सीड या कृत्रिम बीज? Capsulated vegetative vegetative embryo is called artificial seed. जो हम वेजिटे वेजिटेटिव सेल्स से जो एम्ब्रियो बनाते हैं, किसी भी वेजिटेटिव पार्ट को लेकर उससे एम्ब्रियो डेवलपमेंट किया जाता है, उस एम्ब्रियो के चारों तरफ एक कैप्सूल का फॉर्मेशन कर देते हैं। केमिकल्स का यूज़ करके, जिलेटिन वगैरह का यूज़ करके एक कैप्सूल का फॉर्मेशन कर दिया जाता है उस वेजिटेटिव एम्ब्रियो के चारों ओर। तो कैप्सुलेटेड जो वेजिटेटिव एम्ब्रियो है वो क्या कहलाएगा? आर्टिफिशियल सीड। क्या कहलाएगा? Artificial seed. आज की इस क्लास में हमने plant tissue culture होता क्या है, क्या इसकी डेफिनेशन है, फिर कौन-कौन से plant tissue culture से हम काम कर सकते हैं, यानी कि कौन-कौन सी टेक्निक्स यूज़ में ली जाती है। उसके बाद हमने टर्मिनोलॉजी के बारे में बात की थी। इसके आगे का पढ़ेंगे हम नेक्स्ट क्लास में। Thank you.